Subscribe the channel and press the bell icon for upcoming videos. Hello friends, welcome to my channel Pharmacology Concepts by Rajesh Choudhary. तो आज की वीडियो पे हम बात करने वाले हैं chemical properties of the alkanes, या यूँ कहें chemical reactions of the alkanes. इसमें बेसिकली हमारे आपके हेलोजिनेशन, नाइट्रेशन, सल्फोनेशन, उसके अलावा ऑक्सीडेशन रिएक्शंस होते हैं। तो आज हम इस वीडियो पे फोकस करने वाले हैं halogenation reactions of the alkanes, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट रिएक्शंस हैं। क्योंकि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं इसलिए मेरे ख्याल से इसके दो पार्ट आएंगे। फर्स्ट पार्ट में हम बेसिक समझेंगे, जो रिएक्शन मैकेनिज्म है, क्या बेसिक कॉन्सेप्ट्स हैं वो समझेंगे। उसके बाद जब हम नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे तो उस टॉपिक से ऑब्जेक्टिव बेस्ड क्वेश्चंस बहुत सारे बनते हैं, जिसमें पढ़ेंगे halogenation reactions of the propane. Propane बहुत ही इंपॉर्टेंट होगा उसमें, क्योंकि उसमें आपके जो बेसिक कॉन्सेप्ट्स हैं वो शुरू होते हैं उस वीडियो से। So if you want to watch my previous videos regarding the organic chemistry, you can check the description box below for the link. So let's discuss about the topic. So chemical reactions of the alkanes. तो alkanes है क्या? Alkanes एक तरीके से hydrocarbons हैं, और hydrocarbons में कौन सा है? These are the saturated hydrocarbons, means इसमें कार्बन कार्बन के बीच में सिग्मा बॉन्ड होता है, केवल एक सिंगल बॉन्ड होता है। ठीक है, ये हमारा हो गया एल्केन। और बाकी जो एटम होंगे वो होंगे हमारा हाइड्रोजन। अब बात करें hydrocarbons की, तो hydrocarbons क्या होते हैं? hydrocarbons ऐसे कंपाउंड्स होते हैं जो कि सारे कार्बन या हाइड्रोजन से ही बने होते हैं, उसमें और कंपाउंड नहीं होते हैं, और मॉलिक्यूल या एटम नहीं होते हैं। ठीक है, सारे जो एटम्स हैं वो हाइड्रोजन हो या कार्बन हो उससे बने होते हैं। अब ये इनकी स्टेबिलिटी हाई होती है। These are the most stable hydrocarbons than the alkene and alkyne. Alkyne और एल्कीन के कंपेयर पे इनकी स्टेबिलिटी हाई होती है। एल्कीन की बात करें, उसमें कार्बन कार्बन के बीच में होता है डबल बॉन्ड होता है, ये हमारा क्या हो गया, this are the alkene. और बात करें एल्काइन की, उसमें होता है कार्बन कार्बन के बीच होता है तीन बॉन्ड होता है। तो इसमें से आपका क्या होगा, एक सिग्मा और एक पाई। इसमें होता है हमारा एक सिग्मा और दो पाई। इसका मतलब जितना ज़्यादा सिग्मा बॉन्ड होगा या वो स्ट्रॉन्ग बॉन्ड होता है, और जितना ज़्यादा पाई बॉन्ड होगा वो एक तरीके से आपका अनस्टेबल होगा या ठीक है वीक बॉन्ड होता है। तो क्योंकि इस वजह से इनकी रिएक्टिविटी आपकी हाई होती है और इसकी रिएक्टिविटी कम होती है। So this shows the low chemical reactivity. अब ऐसा नहीं कि केमिकल रिएक्शंस देते नहीं हैं, देते हैं तभी तो हम पढ़ रहे हैं, जाहिर सी बात है, बट इनकी reactivity compare to the alkenes and alkynes कम होती है। क्या उसके रीजन हो सकते हैं? तो फर्स्ट रीजन है कि जो कार्बन कार्बन के बीच में सिग्मा बॉन्ड होता है ना, वो बहुत ही स्ट्रॉन्ग बॉन्ड होता है। Sigma bond is stronger than the pi bond ठीक है, चाहे वो एल्कीन हो चाहे एल्काइन हो, तो ये इजिली ब्रेकआउट हो सकते हैं हमारा पाई बॉन्ड। लेकिन सिग्मा बॉन्ड केवल बना हुआ है तो जल्दी से टूटेगा नहीं। भाई आपके इसके पास तो सिग्मा तो है ही, बट दो पाई भी है ना, तो हम कर रहे हैं सिग्मा बॉन्ड स्ट्रांग होता है, पाई बॉन्ड नहीं, क्योंकि इसके पास केवल सिग्मा ही है, पाई तो है नहीं इन दोनों के बीच में, तो जल्दी से ब्रेकडाउन नहीं होगा। लेकिन इसके पास तो एक बॉन्ड दो बॉन्ड जुड़ा हुआ है, तो एक बॉन्ड टूट भी गया तो एक बॉन्ड तो रहेगा, इसमें एक बॉन्ड टूट गया तो दो बॉन्ड रहेगा। तो इसलिए केमिकल बात करें रिएक्टिविटी की, तो आपके एल्काइंस की हाई होती है, देन एल्कीन्स की, देन alkanes की। या बात करें स्टेबिलिटी की तो उल्टा, जो केमिकल रिएक्शन की स्टेबिलिटी है, मतलब आपका एल्केन सबसे लो रिएक्टिविटी है, देन एल्कीन देन एल्काइन, तो ये आपका स्टेबल है, ये आपका अनस्टेबल है। ठीक, इसके अलावा इनका जो नेचर होता है नॉन पोलर का, all bond are the non polar. इसमें हम देखते हैं जो पाई बॉन्ड है या सिग्मा बॉन्ड है या कार्बन और हाइड्रोजन की जो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी है वो ऑलमोस्ट सिमिलर होती है। बात करें इसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी की तो अप्रोक्सीमेटली होता है 2.1 होता है, 2.1, और इसकी बात करें तो इसका होता है अप्रोक्सीमेटली 2.6, तो ऑलमोस्ट सिमिलर होते हैं, तो इसलिए इनका जो नेचर है वो नॉन पोलर होता है। <clears throat> ठीक, उसके अलावा बात करें रिएक्शंस की, तो इसमें मेजरली दो टाइप के रिएक्शंस होते हैं। First is the substitution reactions like the halogenation, nitration and sulphonation. अब बात करें सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन की, तो ये क्या होता है इस पे न्यूक्लियोफिलिक या इलेक्ट्रोफिलिक। इलेक्ट्रोफिलिक हम देखते हैं बेंजीन रिंग पे, हम इसमें देखेंगे बेसिकली न्यूक्लियोफिलिक रिएक्शंस। ठीक है, लेकिन बात करें हम लोग alkanes की, तो alkanes में न्यूक्लियोफिलिक और इलेक्ट्रोफिलिक दोनों नहीं होता, इसमें फ्री रेडिकल होता है। ठीक है, मतलब फ्री रेडिकल्स आपस में एक्सचेंज होते हैं, exchange of the free radicals. बात करें इस केस में, alkanes के केस में, ठीक है, केवल याद रखिए। तो इसके अलावा होता है हमारे इस पे ऑक्सीडेशन रिएक्शन। ठीक है, ऑक्सीडाइज होगा, मतलब एक तरीके से एल्केन से एल्कीन्स बन सकता है या एल्काइंस बन सकता है। तो दो टाइप के रिएक्शंस होते हैं, क्योंकि ये स्टेबल होते हैं या लो केमिकल रिएक्टिविटी होती है, तो याद रखिए इनको हमेशा रिएक्शंस के लिए हाई एनर्जी की रिक्वायरमेंट होगी ही as compare to the alkene और एल्काइन। चलिए अब हम स्टार्ट करते हैं रिएक्शंस के बारे में। <clears throat> तो तीन टाइप के हम समझ लिए हैं, एक होता है हेलोजिनेशन रिएक्शन, एक होता है नाइट्रेशन, एक तो होता है सल्फोनेशन। तो इसमें एक तरीके से फ्री रेडिकल का एक्सचेंज होगा और ये सारे सारे जो रिएक्शंस होंगे किससे होंगे, फ्री रेडिकल सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन। आपने दो नाम सुना होगा सब्स्टिट्यूशन के, एक होता है हमारा इलेक्ट्रोफिलिक, एक होता है हमारा न्यूक्लियोफिलिक।
ठीक है, और एक होता है हमारा फ्री रेडिकल सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन। इसमें फ्री रेडिकल्स बनेंगे और फ्री रेडिकल्स ही आपस में एक्सचेंज करेंगे। जब दो एटम का एक्सचेंज होता है उसको बोलते हैं सब्स्टिट्यूशन रिएक्शंस। तो आते हैं फर्स्ट हम लोग हेलोजिनेशन में। अब हेलोजिनेशन में जो हेलोजन कंपाउंड्स हैं, चाहे वो आपके फ्लोरीन हो, क्लोरीन हो, ब्रोमीन हो, आयोडीन हो, ठीक है, तो एक तरीके से उनमें एक्सचेंज होता है। इसमें से हाइड्रोजन और इसमें से आपका क्या, इसमें से हमारा <clears throat> हेलोजन, चाहे एक्स हो, सॉरी, चाहे वो क्लोरीन हो, ब्रोमीन हो या आपके आयोडीन हो। तो इसमें जाहिर सी बात है कि ये सारे के सारे हाई एनर्जी रिक्वायरमेंट होगी क्योंकि स्टेबल होते हैं, इसलिए इसमें आप हम लोग एच न्यू मतलब यूवी रेस में रखेंगे या फिर हम लोग इसमें हाईली हीट करेंगे, है ना, तभी इसमें रिएक्शंस पॉसिबल हैं। तो हाई हीट में रखेंगे तो एक तरीके से इसमें से जो दो एक्स है ना, वो एक्स इस हाइड्रोजन के साथ में एक्सचेंज करेगा। तो यहाँ जुड़ गया हमारा एक्स, इसमें जाके ऐड हो गया, और यहाँ से एक एच और यहाँ से एक एक्स निकल क्या बन गया, एच एक्स बन गया। तो ये बेसिक रिएक्शन है हमारे हेलोजिनेशन का। सेम होते हैं नाइट्रोसन, इसमें हमको जोड़ना क्या है, एक्स जोड़ना है हाइड्रोजन को रिप्लेस करके, इसमें जोड़ना है अपने को NO2 जोड़ना है रिप्लेस करके, और इसमें जोड़ना है हमको SO3H, ये याद रखिए। तो सी आर सी एच थ्री, इसमें हम नाइट्रोसन कराएंगे तो क्या होगा, H को निकाल दीजिए बाहर और जोड़ दीजिए NO2, तो हो गया R C H two N O two. इसमें देखिए सल्फोनेशन में सेम, इसमें भी जो H को बाहर निकाल दीजिए और जोड़ दीजिए H, S O three H, तो ये हो गया इस तरीके से। ये हो गया आपका एल्काइल क्लोराइड या एल्काइल हेलाइड बोल सकते हैं इसको। क्या बोलते हैं इसको, इसको बोलते हैं हम लोग एल्काइल हेलाइड या फिर हेलो एल्केन, इसे बोल सकते हैं नाइट्रो एल्केन, और इसे बोलते हैं हम लोग एल्केन सल्फोनिक एसिड। ठीक है, चलिए लिख सकते हैं यहाँ पे एल्केन सल्फोनिक, बाकी डिटेल तो हम पढ़ेंगे ही, है ना। चलिए चलिए अब समझते हैं हम लोग डिटेल्ड में हेलोजिनेशन रिएक्शंस को। तो हेलोजिनेशन रिएक्शंस में हमको जरूरत पड़ती है एक हेलोजन कंपाउंड्स की या हेलोजन मॉलिक्यूल्स की। ये हमारा हो गया हेलोजन X2, जिसमें आपका ये आपका जो X है, X क्या है, X आइदर क्लोरीन है, आयोडीन है, ब्रोमीन है, फ्लोरीन है, है ना। तो इसमें एक X एक H के साथ में बनाएगा, HX बनाएगा, जो बाहर निकल जाएगा HX, और आपका X जोड़ दीजिए तो हो गया CH3X। ठीक है, इस तरीके से इसे बोल सकते हैं एल्काइल हेलाइड। ठीक, अब यहाँ देखिए, अब ये रिएक्शंस यहाँ पे कंटिन्यू हो सकता है। अगर हम कंटिन्यूसली इसको हीट प्रोवाइड करेंगे या एनर्जी प्रोवाइड करेंगे तो ये अगर, और उसके अलावा एक्सेस अमाउंट पे हमारा क्लोरीन है, है ना, अगर हमारा एक्सेस अमाउंट पे X2 है तो वापस से एक HX निकल जाएगा और बनेगा H2X2, ठीक है। अब ये डाई हेलो एल्केन बोल सकते हैं, ठीक। सेम अगर हम और दोबारा रिएक्शन कराएंगे इसमें और हम हीट कर, करते जाएंगे और X2 हम प्रोवाइड करते जाएंगे तो HX बाहर निकलते जाएगा और X जुड़ते जाएगा, तो बन जाएगा CHX3 tri halo alkane एक तरीके से। फिर इसमें भी सेम होगा, HX बाहर निकल जाएगा और हम उसको हीट करेंगे और X2 देंगे तो बनेगा CX4। तो जब तक हाइड्रोजन एटम रहेगा तब तक वो रिएक्शंस होते रहेंगे कंटिन्यू पे, ठीक। अब देखते हैं इसमें क्या क्या बन सकता है। तो CH4 अगर एक्सेस में है और क्लोरीन या X2 कम है तो क्या बनेगा, CH3X is the major product, क्योंकि इसमें X बहुत ही कम है। लेकिन अगर CH4 कम है और X2 hello compound ज्यादा है तब क्या होगा, आपके सारे के सारे बन सकते हैं, CH3X बन सकता है, CH2X2 बन सकता है, CHX3 बन सकता है और CX4 बन सकता है। तो इस केस में हमारा ये सारे सारे क्या होंगे, मेजर प्रोडक्ट होंगे, याद रखिए। चलिए अब आते हैं वन बाय वन। तो इसमें हम क्लोरिनेशन, ब्रोमिनेशन, फ्लोरिनेशन, आयोडीनेशन सब कुछ देखने वाले हैं, इसलिए ये वीडियो थोड़ा सा लंबा हो सकता है, ठीक है। बाकी तो बेसिक्स आपने समझ गया रिएक्शंस का, बट अभी तक आपने मैकेनिज्म नहीं समझा है तो उसको समझ लेते हैं। तो सेम क्लोरिनेशन करेंगे तो क्या होगा, CH4 से हमारा क्लोरोमीथेन बनेगा या आपके मिथाइल क्लोराइड बनेगा, फिर आगे बनेगा ये CH2Cl2 बनेगा जिसे हम डाइक्लोरोमीथेन बोल सकते हैं, फिर आगे बनेगा ट्राइक्लोरोमीथेन या बोल सकते हैं क्लोरोफॉर्म, या आगे बनेगा कार्बन टेट्राक्लोराइड बनेगा या फिर बोलते हैं टेट्राक्लोरोमीथेन बोल सकते हैं। तो ये कंटिन्यूस में चलेगा। तो ये बेसिक्स हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं समझने में। अब आते हैं इसके रिएक्शन मैकेनिज्म पे। तो हम बात करेंगे रिएक्शन मैकेनिज्म का, केवल यहीं तक का बात करते हैं पहले कि हमारा जो ये CH4 है, ये हमारा CH4 है, CH4 अगर हम इस पे X2 देंगे तो ये बनेगा हमारा CH3X plus, अब यहाँ पे X2 क्या है, यहाँ पे क्लोरीन है ना, तो यहाँ पे क्लोरीन लिख देते हैं ना, हम बात कर रहे हैं क्लोरिनेशन की, तो हम बात करेंगे उसी के रेस्पेक्ट में। तो ये बन गया हमारा क्लोरीन, यहाँ पे हमने दे दिया हीट। अब चाहे हीट दो, चाहे पेरोक्साइड दो, चाहे हमारा यूवी रेडिएशन दो, उससे भी काम चल जाएगा। ये बन गया CH3Cl और ये बन गया हमारा HCl। अब देखिए कैसा होगा। स्टेप वन होता है हमारा चेन इनिशिएशन। इस केस में हमारा फ्री रेडिकल जो है जनरेट होता है, generation of the free radical और फ्री रेडिकल फॉर्मेशन होता है। ये जो प्रोसेस है वो होता है इंडोथर्मिक होता है, मतलब इसमें एनर्जी की रिक्वायरमेंट होती है, एनर्जी रिक्वायरमेंट करेगा, कंज्यूम करेगा हमारा रिएक्शंस, ठीक है। हम देंगे, हीट देंगे उसको, तब क्या होगा, जो क्लोरीन कंपाउंड्स हैं, क्लोरीन कंपाउंड्स में आपस में शेयर किए हुए हैं इलेक्ट्रॉन को, तो ये अपना अपना इलेक्ट्रॉन को लेके बाहर चले जाएंगे।
तो क्या होगा उससे, उससे बनेगा क्लोरीन फ्री रेडिकल बनेगा, और ये बहुत ही हाई रिएक्टिव होता है। अब क्योंकि क्लोरीन और एक तरीके से मीथेन है, मीथेन में कार्बन जुड़ा हुआ है, चार जुड़ा हुआ है हाइड्रोजन से, क्लोरीन जुड़ा हुआ है अपने अपने से, तो ये समझ लो ये दो भाई हैं। जब दो भाई बिछड़ते हैं या अलग होंगे ना, तो वो किसी और को तोड़ने में लग जाएंगे, ठीक है। तो अब उसके पास और कौन है, आपस में तो टूट गए हैं, क्लोरीन क्लोरीन टूट गए हैं, आपस में जुड़ेंगे नहीं, है ना, जुड़ेंगे बाद में जुड़ सकते हैं जब उनका सुलह मशवरा होगा तब, लेकिन शुरुआत में जुड़ेंगे नहीं। तो अटैक करने किस पे, वो अटैक करने जाएंगे हाँ आपके मीथेन पे, ठीक है, दूसरे फैमिली पे अटैक करेंगे। अब इस मीथेन में देखिए, मीथेन जो है जिसमें कार्बन एटम है, कार्बन एटम एक तरीके से फादर है और उसके पास चार बेटे हैं जो कि चारों सेम होंगे, उसके लिए वो होंगे हाइड्रोजन होंगे। तो जाहिर सी बात है क्लोरीन अटैक करेगा। तो क्लोरीन जो है सारे के साइड तो, तो तुरंत तुरंत वो नहीं कर पाएगा अटैक, है ना। तो उसमें से एक भाई या एक हाइड्रोजन के पास जाएगा और बोलेगा कि भाई तुम मेरे पास आ जा, कार्बन के को छोड़ दे और तुम मेरे से आके जुड़ जा। तो जो हाइड्रोजन है थोड़ा सा वो लालच में आएगा। क्यों आएगा? क्योंकि क्लोरीन क्या है, क्लोरीन एक हाईली रिएक्टिव कंपाउंड्स है और वो हाईली इलेक्ट्रोनेगेटिव कंपाउंड्स है, और हाइड्रोजन लो है, बहुत ही लो है, तो इजिली वो तोड़ सकता है क्योंकि ये बहुत ही हाईली इलेक्ट्रोनेगेटिव कंपाउंड्स है। तो H जो है अपना इलेक्ट्रॉन लेके बाहर चला जाएगा इसके साथ में और बन जाएगा HCl। अब ये Cl carbon को क्यों नहीं जोड़ा, यह क्वेश्चन मेन है, क्योंकि अब Cl makes strong bond with H, so make HCl। Cl जो बहुत ही हाईली हाईली इलेक्ट्रोनेगेटिव कंपाउंड्स है और हाइड्रोजन के पास एक ही है देने के लिए, तो उसके साथ में जब बनेगा ना तो वो बनेगा आयनिक बॉन्ड बनेगा, ठीक है, एक तरीके से H plus और Cl minus, और वो स्ट्रांग होता है इसलिए HCl बनता है, ना कि आपका C या C के साथ जुड़ेगा C, आपका Cl, ठीक। अब क्या बचा, बच गया मिथाइल क्लोराइड। इस मिथाइल क्लोराइड के पास एक इलेक्ट्रॉन जो फ्री रेडिकल के रूप में है वो बचा। ये भी एक तरीके से हाईली रिएक्टिव है। अब ये बोलेगा कि तुमने मुझे तोड़ा या तुमने मेरी फैमिली को तोड़ा क्लोरीन को, तो मैं भी तुम्हारे जैसे फैमिली को तोड़ूंगा, क्योंकि यहाँ पे एक मॉलिक्यूल क्लोरीन जो है आपस में टूट के क्लोरीन बना था, और तो भी क्लोरीन होंगे ना उस पर जुड़े होंगे, तो जो मिथाइल रेडिकल है ये क्या है, मिथाइल रेडिकल, वो जाएगा दूसरे क्लोरीन के पास और बोलेगा कि मैं तुमसे जुड़ूंगा, तुम मेरे पास आ, अपने भाई को छोड़ दे। सेम क्या कहानी, वो क्लोरीन ने जो तोड़ा मीथेन को, मीथेन तोड़ेगा क्लोरीन को, तब ये अपना इलेक्ट्रॉन लेके बाहर जाएगा और इस पे अटैक करेगा तो बन जाएगा हमारा CH3Cl और बनेगा Cl radical या क्लोराइड रेडिकल। अब ये क्लोराइड रेडिकल जो है ये फिर हाईली रिएक्टिव है, है ना। तो ये जो प्रोसेस है कंटिन्यूअस में चलते रहता है, लूप की तरह काम करता है, इसलिए इसको बोलते हैं चेन प्रोपोगेशन रिएक्शन। और ये बहुत ही अपने आप होता है, तो एक तरीके से ये एक्सोथर्मिक रिएक्शन है। क्या है? एक्सोथर्मिक रिएक्शन है। जो स्टेप टू होगा वो एक्सोथर्मिक होगा।
और मेजरली देखा गया है कि जो फ्लोरीन है, या बात करें क्लोरीन की या बात करें ब्रोमीन की, इनके केस में ये एक्सोथर्मिक होगा, लेकिन आयोडीन के केस में ये इंडोथर्मिक होगा हमारा स्टेप टू चेन प्रोपगेशन। चलिए अब आते हैं लास्ट स्टेप आते हैं, वो है चेन टर्मिनेशन। अब ये कैसे स्टॉप होगा? जब तक सारे क्लोरीन फ्लोरीन टूट ना जाए ना तब तक चलते रहेगा। क्लोरीन है और आपका मिथेन है, तो लास्ट में क्या बचेंगे आपका? बचेगा एक बचेगा क्लोराइड फ्री रेडिकल बचेगा और बचेगा मिथाइल रेडिकल। अब सब लड़ लिए हैं, तब आपस में सुलह कर लेंगे, है ना। तो क्लोरीन अपने भाई से मिलेगा, भाई मुझसे जुड़ ले यार, तब बात खत्म कर, झगड़ा खत्म कर, तो बन गया हमारा क्लोरीन टू बन जाएगा। सेम मिथाइल टूटा हुआ था, मिथाइल रेडिकल, वो भी दूसरे मिथाइल रेडिकल से जाके जुड़ जाएगा, वो बनेगा एथेन बनेगा, और आपस में जुड़ जुड़ जाएंगे तो बनेगा मिथाइल क्लोराइड। तो एक तरीके से इसमें मिथाइल क्लोराइड, एथेन और क्लोरीन बात बनते हैं ये। तो ये आपका methyl chloride is the major product. इसके अलावा इथेन और क्लोरीन भी बनता है। So this is the reaction mechanism. इसके फर्दर स्टेप्स भी होते हैं, है ना। अगर CH3Cl बन गया, आगे हम रिएक्शन को कराएंगे, क्लोरीन इसमें और ऐड करेंगे, तो ये फर्दर फिर हमारा क्लोरीन, फिर स्टेप वन में क्लोरीन रेडिकल बनेगा, ये क्लोरीन रेडिकल आपके इस मिथाइल क्लोराइड से अटैक करेगा, आप जाहिर सी बात है इस पे अटैक करेगा, तो ये बने, ये आपका हट जाएगा और बनेगा HCl बाहर निकल जाएगा, और ये अटैक करेगा किस पे, ये बच गया हमारा रेडिकल बच गया। फिर नेक्स्ट स्टेप पे जो क्लोरीन ये अटैक करेगा क्लोरीन करेगा, तो इससे क्लोरीन निकल जाएगा और ऐड होगा इस पे, और आपका एक तरीके से बनेगा CH2Cl2, बचेगा क्या Cl। तो सेम ये भी आपका लूप की तरह काम करता है, मतलब ये क्लोरीन फिर फर्दर CH3Cl के पास जाएगा और उसको तोड़ेगा। तो इस तरीके से चेन प्रोपगेशन इसमें होते रहते हैं। फिर लास्ट में होगा चेन टर्मिनेशन, जिसमें क्लोरीन क्लोरीन जुड़ के बनेगा क्लोराइड बनेगा, और CH2Cl CH2Cl के जो फ्री रेडिकल्स हैं वो जुड़ के बनेंगे CH2 CH2Cl CH2Cl का बॉन्ड बन जाएगा इस तरीके से, ठीक है। और ये जो CH2Cl और क्लोरीन है ये आपस जुड़ के बनेंगे CH2Cl2। तो ये हो गया हमारा मेजर प्रोडक्ट हो गया, और ये हो गया हमारा अदर प्रोडक्ट। तो इस तरीके से रिएक्शन जो है कंटिन्यू होते रहते हैं। आगे आप और इसी तरीके से रिएक्शंस को फॉलो कर सकते हैं, ठीक है। अब जो रिएक्टिविटी है हेलोजन की, वो याद रखिए इस केस में मीथेन के केस में बात कर रहे हैं, जो रिएक्टिविटी होगी फ्लोरीन की होगी, देन क्लोरीन की, देन ब्रोमीन की, देन आयोडीन की, ठीक है। क्लियर है, यहां तक समझ में आ गया? हाँ, अब इसमें से ये आप याद रखिए इस चीज को कि इसमें आपका रिएक्टिविटी बात करें तो इसमें अब सपोज रिएक्शन जो होंगे मीथेन पे, सपोज आपका C H three plus sorry C H four plus C L two बनेगा, रिएक्शंस हो गया एक ए बोलते हैं, तो ये हो गया C H three C L, और सेकेंड रिएक्शंस हो गया मान लेते हैं सी एच फोर और एफ टू, ये बनेगा हमारा CH3F। तो ये जो रिएक्शंस है ना, रिएक्शन बी की जो रिएक्टिविटी हो फास्ट होगी ए के कंपेयर पे, हम ये बोलना चाह रहे हैं। देखो अब जो CH3F बनता है ना वो बहुत ही फास्ट बनता है। CH3F की जो सेकेंड स्टेप है चेन प्रोपोगेशन की, जिसमें एक्सोथर्मिक होता है, मतलब उसमें हीट रिलीज होता है, बहुत ही हाईली हीट रिलीज होता है, एक बम लाइक रिएक्शंस होते हैं, इसलिए बहुत ज़्यादा फास्ट होता है। तो इसमें आपका रिएक्शन वन की बात करें, स्टेप वन की बात करें, जहां पे इनिशिएशन है वहां पे तो आयोडीन, ब्रोमीन, क्लोरीन, फ्लोरीन ऐसा हो सकता है, मतलब आयोडीन पहले, then bromine, then chlorine, then fluorine. लेकिन स्टेप टू की बात करें जिसमें चेन प्रोग्रेशन होता है, क्योंकि वो एक्सोथर्मिक होता है तो उस केस में फ्लोरीन बहुत ही जल्दी बनता है, और आयोडीन तो ऐसे भी आपका एंडोथर्मिक है तो जल्दी बनेगा ही नहीं, ठीक है। तो इसलिए आपका उस केस में फ्लोरीन पहले बनेगा, ठीक। चलिए अब आते हैं हम लोग ब्रोमिनेशन पे। ब्रोमिनेशन की बात करें तो ब्रोमिनेशन का कॉन्सेप्ट ऑलमोस्ट मीथेन के लिए सेम है आपके एज ए क्लोरिनेशन, बट बात करें फ्लोरिनेशन और आयोडीनेशन की, थोड़ी सी डिफरेंट इसमें मैकेनिज्म होंगी। तो क्या बेसिक डिफरेंस है वो हम समझ लेते हैं। हम बात करें अभी हेलोजिनेशन ऑफ मीथेन, फिर पढ़ेंगे इथेन पे भी, बाद में पढ़ेंगे प्रोपेन पे। चलिए अब बात करें फ्लोरिनेशन की, फ्लोरिनेशन मीथेन की बात करें तो इस रिएक्शन से हम CH3F नहीं बनाते हैं। क्यों, हम बताते हैं। अब सिंपल सा रिएक्शन थ्योरेटिकली बात करें सेम होगा, CH4F2 से क्या बनेगा, CH3F बनेगा, इसमें कोई स्टेप नहीं है। स्टेप वन पहला एंडोथर्मिक है, सेकंड आपका एक्सोथर्मिक है, और ये हाईली एक्सोथर्मिक है, produce bomb like energy, so they can not prepare in the laboratory. इसलिए हम लेबोरेटरी पे नहीं बनाते हैं इसको, क्योंकि ये बम लाइक रिएक्शंस होते हैं, एक्सप्लोसिव हो, हो सकते हैं, ठीक। सो हम बनाएंगे कैसे? So CH3 can make by the halide exchange method, ठीक, जिसे हम बोलते हैं स्वार्ट रिएक्शंस बोल सकते हैं, जिसमें हम जो हमारे अदर हैलाइड्स है ना, CH3Cl, CH3Br, CH3I के साथ में अगर हम लोग AgF या HgF2 या SbF3 के संश्लेषण कराएंगे ना, तो उसमें एक्सचेंज होगा, इसलिए बोलते हैं हैलाइड एक्सचेंज रिएक्शंस। तो बनेगा हमारा CH3F बनेगा, ठीक, क्लियर। और क्या बनेगा आगे निकलेगा हमारा, ये लेंगे हम लोग तो क्या निकलेगा, HgC निकल जाएगा, कोई इसमें इशू नहीं है। अब आते हैं आयोडीनेशन रिएक्शंस पे। तो आयोडीनेशन रिएक्शंस पे कंटिन्यूअसली आपके एनर्जी की रिक्वायरमेंट होती है, क्योंकि इसमें स्टेप वन और स्टेप टू दोनों ही इंडोथर्मिक है, ये पहला रीजन है। उसके अलावा ये जो प्रोसेस है ना, CH4 plus I two then CH3I, ये कई बार देखा गया है कि ये रिवर्सिबल भी हो सकता है। This is the reversible reactions may be occurs due to the HI। HI क्या है? HI is the strong reducing agent, ये वापस इसको रिड्यूस कर सकता है and then and this can be solve by following. तो इसलिए हम इस रिएक्शंस में हम एडिशन करते हैं हमारा HNO3 का या HIO3 का, जो कि इसको कन्वर्ट करता है, इस HI को बनाएगा I2 और H2O पे, इसको वापस अटैक होने से रोकता है।
ठीक, इसलिए हमारा ब्रोमिनेशन और क्लोरिनेशन इजी बनता है, आयोडीनेशन और फ्लोरिनेशन इजीली नहीं बनता। अब आते हैं हम लोग हेलोजिनेशन ऑफ द एथेन। तो एथेन की बात करें तो सेम कॉन्सेप्ट होगा इसमें आपके प्रीवियसली मीथेन जैसा ही। हम क्लोरीन देंगे तो क्लोरीन ऐड होते चले जाएगा जब तक कि कंप्लीटली खत्म ना हो। तो पहले बनेगा एच सी एल बन जाएगा, C H two H five C L बनेगा, फिर C H C two H four C L two बनेगा, फिर C H two C H three C L बनेगा, सी एल थ्री बनेगा, फिर C two H two C L four बनेगा, then C two H C L five बनेगा, then C two C L six बनेगा, जब तक कि कंप्लीटली ये खत्म ना हो। इसका जो स्टेप्स हैं सेम होंगे, जो मैकेनिज्म है वो आपके सेम होंगे, तो इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है आपके क्लोरिनेशन ऑफ एथेन की। अब आते हैं मेन हमारा क्लोरिनेशन ऑफ प्रोपेन। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट होने वाला है। इसमें हम सीखेंगे बेसिकली फ्री रेडिकल मैकेनिज्म के बारे में। तो इसलिए यहाँ तक हम वीडियो को खत्म करते हैं। नेक्स्ट वीडियो पे हम बात करेंगे डिटेल्ड में प्रोपेन की जो क्लोरिनेशन है, ब्रोमिनेशन है, मिथेन आपके आयोडीनेशन है, क्योंकि इनमें सब कुछ अलग-अलग होने वाला है, सब कुछ अलग-अलग होने वाला है, बहुत सारी चीज़ें हम सीखने वाले हैं इस टॉपिक में। इसलिए आज के लिए इतना ही। हम बात करेंगे नेक्स्ट वीडियो पे सेम टॉपिक को क्लोरिनेशन ऑफ द प्रोपेन से हम स्टार्ट करने वाले हैं। So if you like videos please press the like button, share with your friend and any feedback please comment on the comment section that motivates me for the coming videos. In last, thank you, keep watching.